ram ram sa आप सबने। एक पाची राजस्थान री एक आपी व्यंजन बनाने वाला हाँ वंडो नाम है rajasthani gatte ki sabji। और या तो आप सबने भी पसंद वेगा हमारे जो तो आप एक कटोरा में बेसन ले लांगा, वणी महीने धनियो, हरी मिर्चा, कूटिया थका धनिया बीज, अजमो, जीरो, सौंफ, पछे या Kasuri Methi नाकी है, लाल मिर्चा, धनिया रो पाउडर, पछे हल्दी रो पाउडर, ये सब चीज़ें आप अपने स्वाद के अनुसार नाकी सको। बाकी तो अणारा मेजरमेंट मु नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वटा बाद में अणी में नमक नाक्यो, सोडो नाक्यो, मोयन वाते तेल नाक्यो और पछे दही नाक्यो। आपने अणी में दही नाख्या बाद थोड़ो भी पानी नहीं नाकणो, आपनो आटो बढ़िया तरीको वणीन तैयार हो जाएगा। सोडो अणी में अणी वाते नाकणो ताकि अपना गट्टा एकदम नरम नरम बने और खावा में भी मजो आवे। पछे अणा ने चार बराबर हिस्सा में करीन अणी तरीका री सिलेंडर जैसी आपने शेप बनाई लेनी और पछे हमें अणा ने उबलता थका पानी में गट्टा नाकना, भी ठंडा पानी में गट्टा नहीं नाकना है। पानी उबली जावे एक दान वटा केड़ा अणी महीने गट्टा नाकना और पंद्रह मिनट तक अणा ने दस से पंद्रह मिनट में हिजी जाएगा। वटा केड़ा अगर आपने लागी रो नहीं हिजा तो पतो करवा तरीको है कि अणा पे दाना दाना आई जावे। अगर दाना दाना सा आई गया मतलब यो हिजी गयो। और अणी तरीको आपने छोटा छोटा पीस में काटिन तैयार करी लेनो है अणा ने। ये देखो मैं आपने गट्टो दबाइन बताऊं कि कतरो सॉफ्ट है। तो ये देखो आपनो गट्टो अणी तरीको दबी रो मतलब ये बहुत सही बण्यो है। तो आप एक कढ़ाई में तेल ली लांगा, पचे वणी में मैं हींग नाकी, जीरो नाक्यो है और मु एक लारी राई और मेथी दो ही डाली रो। अणी में राई मेथी रो स्वाद बहुत ज़्यादा आवे, जो आपने कड़ी महीने हव लागे नहीं भीतर अणी महीने भी राई मेथी बिल्कुल नहीं छोड़नी। वटा बाद में सूखी लाल मिर्ची नाकी और प्याज और हरी मिर्चा ने एक लारी इसमें मारे चॉपर हो वणी में चॉप कर लीधा। आप चाहो तो अंडी ग्रेवी भी बनाई सको। पचे अणी महीने कड़ी पत्ता भी नाकना, जो आप कड़ी में नाका नहीं भीतर अणी में भी अंडो स्वाद बहुत बढ़िया आवे। पचे मैं अणी में लहसुन डाली है, मैं अणी में अदरक रो यूज़ नहीं कीधो है। अणी महीने मु चॉप कीधा लगा टमाटर डाली रो। टमाटर ग्रेवी ज़्यादा करेगा, अगर आपने नहीं नाकना अणी में टमाटर तो आप छोड़ी सको, नहीं नाकना। और जो यहाँ पे टमाटर नाका और लारे लारे से अगर नमक नाकी दा तो बहुत जल्दी हिजी जावे। पचे अटे मु दही महीने सब मसाला नाकी रू हूँ। अणी में मैं लाल मिर्चा, हल्दी और धनिया रो पाउडर लीधो है। अगर आप ये मसाला मलाइन अगर तेल में डाला तो आपनो दही फाटे नहीं है। तो अने एबाणु मैं धीमी आंच पे डालियो और कंटिन्यू अने हिलातो रहनो है ताकि आपनो दही फाटे नहीं। पचे मैं जणी में गट्टा उबालिया वो पानी इसमें डाल दीदो और लारे लारे गट्टा भी नाखी दीदा। अब अणा दोया ने थोड़ी देर उबलवा देनो, एक उबालो आई जा डटा तक हिजवा देना अणा ने। और शुरुआत में आपने अणी में पानी ज़्यादा साकणो, काकि अगर यार थोड़ी देर ही पंद्रह मिनट ही अगर सब्जी पड़ी रहेगी तो या काटी भी जाएगा। अणी माथे आपने अणी में थोड़ो शुरू में पानी वत्तो राखणो। पछे अणी में Kasuri Methi, गरम मसालो नाखी देनो आपने वही स्वाद बात है, और हरो धनियो नाखी देनो जो तो अणु तो स्वाद तीन गुणो बढ़ी जावे। <laughs> और यह अपनी गट्टा री सब्जी तैयार हुई गई है। या देखो या झाड़ी पड़ी गई, फोटो लेऊं लेऊं जतरे तो, तो अणी बात आप पानी रो ध्यान रखजो बराबर बिल्कुल।
और अगर आपने हमारी रेसिपी पसंद आई है तो आपने पता इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।